पूरे विश्व में 5जून को हर साल विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। यह दिन लोगों में पृथ्वी के पर्यावरण को लेकर के जागरूकता फैलाने और पैदा करने के लिए मनाया जाता है। साथ ही साथ पृथ्वी की सुरक्षा और संरक्षण के लिए यह दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों, हर साल पूरे विश्व में 5जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है और इस दिन में पृथ्वी के लोगों में पर्यावरण को लेकर के जागरूकता फैलाने और पर्यावरण को लेकर के जागरूकता हर किसी में पैदा करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है, क्योंकि पर्यावरण की सुरक्षा को करना है और साथ ही साथ पर्यावरण की जो संरक्षण है उसको लेकर के भी यह दिवस मनाया जाता है। तो जिस प्रकार मानवीय क्रियाकलापों से पृथ्वी का पर्यावरण पूरी तरीके से परिवर्तन या चेंज हो रहा है, तो उससे लगता है कि पृथ्वी का पर्यावरण और पृथ्वी आने वाले समय में नष्ट हो जाएगी। इसलिए हमें चाहिए कि पृथ्वी के पर्यावरण को जितना संभव हो सके ठीक करके रखें या संतुलन बनाए रखें। तो दोस्तों, अभी जिस प्रकार से मानवीय क्रियाकलापें हो रही है, इससे पृथ्वी का जो वातावरण है, जो परिवर्तन हो रहा है, इससे लगता है कि पृथ्वी का पर्यावरण पूरी तरीके से चेंज हो जाएगा और आने वाले कुछ समय, कुछ वर्षों में या तो फिर आने वाले समय में पृथ्वी नष्ट हो जाएगी। इसलिए हमें चाहिए कि पृथ्वी के पर्यावरण को जितना संभव हो सके उतना ठीक रखें और संतुलन बनाए रखने की कोशिश करें या संतुलन बनाए रखें, क्योंकि अगर हम पृथ्वी के पर्यावरण को जितना अधिक ठीक और संतुलन रखेंगे, हम सभी मानवों के साथ साथ सभी जीवों का अस्तित्व बना रहेगा। तो दोस्तों, अगर हम लोग पृथ्वी के पर्यावरण को जितना अधिक ठीक रखते हैं या संतुलन बनाए रखते हैं, तो हम इंसानों के साथ साथ में सभी जीवों का अस्तित्व बना रहेगा, नहीं तो फिर पूरी पृथ्वी नष्ट हो जाएगी, तो पूरी सृष्टि या फिर पूरी जो सजीवों की जो जाति है वो सब सारे खत्म हो जाएगी। तो इसको सबसे पहले कब मनाया गया था, इसको अब देखते हैं। यूएनओ के द्वारा इसे मनाने की घोषणा की गई थी और विश्व में पहली बार 5जून 1974 को मनाया गया था, यानी कि वर्ल्ड में सबसे पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस यानी world environment day 5th जून 1974 को मनाया गया था और इसे मनाने की घोषणा यूएनओ के द्वारा किया गया था। दोस्तों, प्रतिवर्ष थीम के साथ में यह दिवस मनाया जाता है और इस वर्ष का जो थीम है वह है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। हिंदी में इसी को कहेंगे पारिस्थितिकी तंत्र बहाली। तो इस बार का जो थीम है वो इम्पोर्टेंट है, आप लोगों को जानना है। तो इस बार का थीम है इकोसिस्टम रिस्टोरेशन, साथ ही साथ इसको हिंदी में कहेंगे पारिस्थितिकी तंत्र बहाली। अगर हम बात करते हैं 2020 यानी कि 2020 की जो थीम थी वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की, वह कौन सी थी? तो वह थीम थी बायोडाइवर्सिटी यानी कि जैव विविधता या सेलिब्रेट बायोडाइवर्सिटी। तो यह थी 2020 की थीम। तो आपको ये जानकारी को ध्यान में रखना है। साथ ही साथ हमें इसको बचाने के लिए कुछ चीज़ें करनी चाहिए। हम मानवों का फ़र्ज बनता है या ज़िम्मेदारी है कि इन्वायरमेंट को बचाने के लिए कुछ किया जाना चाहिए। तो हमें चाहिए कि पर्यावरण को बचाने के लिए अधिक से अधिक पेड़ पौधे लगाएँ, पेड़ पौधों की कटाई थोड़ी सी कम करें, साथ ही साथ जल स्रोतों की देखभाल करें, जल स्रोतों का अच्छे से उपयोग हो और प्लास्टिक का उपयोग कम से कम करें। तो प्लास्टिक भी प्रदूषण का बहुत ज़्यादा कारण होता है, तो इसी कारण से प्लास्टिक का उपयोग कम करें। तो हम लोग कुछ चीज़ें ऐसे करें जिससे कि पृथ्वी का संतुलन और पृथ्वी का जो पर्यावरण वह बने रहे। तो इससे हमारे पृथ्वी हमें और बहुत सी चीज़ें और नया जीवन देगी। तो 5जून को पूरे विश्व में विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इस बार का जो थीम है वो इम्पोर्टेंट है। तो इस बार का थीम है पारिस्थितिकी तंत्र बहाली या इकोसिस्टम रिस्टोरेशन।